है तो हेलो बच्चों चलो आगे कोश्चंग 5 से लेके eight कर देखें टक क्याासिक संसैटी इंसैटी सौलिशन वाटर चेप्रेश्ट ठीक है कोश्चंग 5 से 8 टक होगा ठीक है कोश्चंग 1 से 4 तक हो चुका था चलो यहां ध्यान दो चलो अगला कोश्चंग देखो ठीक है चलो हो टेक आट कोल बाटल ओवातर फ्रॉम दे रेफिरिजेटर एड केप टो न जुटे कहा है को चलो तो कोल बोरत न इकलो है ठंडा सा बॉटल पानी का ठीक है और उसको जो है टेबल पर दो किस पर थॉसकर बाटला ते वल पर आफर सम टाम उट्यूटीस पडल आ ढाइता सbtera टो हम उदाव को पता है तो जो सिपने होता है तोको रापोसले पीछ यज रहे जम जागगा यंग जो का बडसे श्रीज का नहीं जमना मुतन मतलब की यह रिजमना मतलब की बैठ रा कि द्रप्ट बन जागा तो यह होड लोड पर यह बोर शेु जया हैं, तो यह जो क्ल बाटल का मधरिक से पर नोग करते हैं यह जंते हैं इस पर मैंने निसाने दीड करा फॉर ध्यांने चवर्ण बेत है प्र पारेस इंसàyक में इस तो डेगता आप पिपल अफेन ब्रीद आउट उन घ्लासे सेथा तुम क्यासा थाल करते हैं इसफिर वाटर्ड लपलेट जो है जम जाता है ठीक है इसपिलें वातर ड्रीच तो यह जो शीशा है यह क्यूं भीघ जाता है ठीक है यह बताना है तो देखो हम लिख रहे हैं during exhalation यानि बाहर सांस छोड़ने के दौरान carbon dioxide is released along with water vapor ठीक है तो देखो carbon dioxide तुमको हम बताये थे वो जो gas पास होता है उसको carbon dioxide नहीं कहते है यह देखो यह सांस लिए oxygen यह जो मुझ से छोड़े है यह जो गर्म हवा यह क्या है carbon dioxide ठीक है तो exhalation के दौरान exhalation मतलब होता है सांस बाहर छोड़ना ठीक है carbon dioxide is released along with water vapor यानि water vapor के साथ साथ मुझा carbon dioxide के साथ साथ water vapor भी बाहर आता है if one breathes out onto glass अगर एक आदमी जो है glass पे ऐसे फूख मारता है यानि की breathe यानि breathing जो है बाहर करता है ऐसे breathing करता है the released water vapor यानि जो water vapor release हुआ है collide with the surface of the glass ठीक है अब जैसे देखो यह रहा glass यह है मैंसे के तो carbon dioxide के साथ water vapor आया वह जाके इससे टकड़ाया ग्लास से टकड़ाया वाटर वेपर के से टकड़ाया इससे टकड़ाया देरभाई मेकिग इट कूलर ठीक है देरभाई मेकिट कूलर देखो इवन बीजिट्स आउट आउंतु ग्लास देर रीलीस्ट वाटर वेपर कोलाइड विद दा surface of glass thereby making it clear और क्या हो जाता है उसको cool कर देता है as a result the water vapors present in the air surrounding the glass condenses and get attached to the glass surface consequently ठीक है तो जैसे ही हम ऐसे किया तो water vapor जो गया और यहां पे जाके इसको cool कर दिया क्या कर दिया? cool कर दिया तो इस surface को जब cool कर रहा है और इससे इससे जो सटा हुआ जो भी water vapor होगा as a result the water vapor present in the air surrounding the glass यानि glass के आसपास मालों यह glass अचस्मा का तो glass के आसपास जो भी जो air है क्या है air water vapor present in the air जो भी water vapor glass के आसपास है तो वो क्या हो जागा इससे attach हो जागा क्यों? क्योंकि condensed हो गया फिर से सुन जादे देखना यह रहा glass यह हम फुके मतला हवा बाहर फेके तो क्या water vapor आया water vapor समस्कते water पानी ठंडा ऐसे तो यहां जाके इससे टक्राया इससे टक्राया कि इसको कूल किया इसको कूल किया अब इससे सटा हुआ जो water vapor है water vapor जो है ठीक है वही चिपक जाता है इसलिए हम कहते है कि भींग गया है लगता है यह है ना consequently the glass becomes wet और फिर क्या होगा जिसके उपरांत कि जो glass है वो wet हो जाएगा यानि भींग जाएगा ठीक है question no.6 हो गया question no.7 क्योर बढ़ते है चलो देखो how are clouds form यानि बादल कैसे बनते हैं ठीक है हम बतायाते हैं कैसे बनते हैं ठीक है एक वारे में इसको पड़ देते हैं ठीक है और फिर समझाते है clouds are formed by the process of evaporation and condensation यानि बादल जो है evaporation or condensation process से बनते है water from the ocean rivers lakes ponds plants fields and other land surfaces evaporates gets into air and rises up in the atmosphere एक है रादल यानि यानि पानी जो की ocean से town का पानी समुद़र पानी नदी जीटक का पानी मेदान का पानी कहीं का पानी रे PHP का पानी टंकी का पानी वह मंधे और जाता है झाला है लिए पानी जो भी पानी लैंड शर्फेस पे है वह शारा एवाप इस पिरई करता है क्या काता है इक एक फिरख इस थिए अब बनता है हुआ में जाता है यहां आप शुशेट है ते अफ्वेर यहां पे हवा जो है ठंडा है यहां पर यह जो कि यह जो वाटर वेपर जो है जो कि उपर जा चुका है तो उस हाइट पर जाके वह जाता है वाटर वेपर जो है यही वाटर जो कि इवबरेट होके वाटर वेपर बना एक हाइट पर जा यहां क्या है यह नहीं यहीं उनेलब अधिकता बिए भी आपस पास अधसमें जूड़ जाता है अधस्यूजुड जाता ओर क्या आप ड्रापलेट बना लेता है और यही बड़ाश्ट बड़ापलेट जो ऐसे जब जूड़ता है चोटे चोटा-चोटा ड्रॉपलेट अभ तो अधिकलाव्ड बन जाता है थीक है कि ऑनकंडेंसेंशन और कंडेंसेशन होनी के बाद कनके सिचन कि यही वारट वाटर ही पर उपर जाने के बाद जो Assdonator अजल्ठ आपस में बद नदा उस सिहां जर्यों करने स्थे यहीन द sécur क्टेंसेशions वार्ट दॉडड बनाता भुडशी expects कॉलेक्ट friends और हवा में उपर जो है हवा में तैड़ता है जिसको कि हम बादल कहते हैं and we call it as clouds question number क्या था यह 7 question number 7 भी complete अब है 8th question, last question चलो, so सूखा कैसे पढ़ता है, सूखा कैसे मतलब एक एरिया में कैसे सूखा पढ़ जाता है तो सूखा पढ़े गया, ठीक है, तो ऐसा क्यों होता है, यह भी चीज़ हम थेओरी में बता हैं एक बार फिर से हम पढ़ रहे हैं और जिसको समयना, a drought occurs if there is no rainfall for a long time यानि सूखा, ठीक है, सूखा तब पढ़ता है, जब बिल्कुल भी बारिश नहीं होती है, लंबे समय तक, ठीक है यूज्वली, water lost by soil due to evaporation is returned to it by rains, ठीक है जब भी पानी खो जाता है, इनि मिट्टी के द्वारा है, मिट्टी से जो भी पानी निकल जाता है evaporation की कारण तो वह वापस return हो जाता है हमको बारिश के रूप में, ठीक है अगर लेकिन अगर बारिश हो ही नहीं रहा है बिलकुल लंबे समय तक के लिए ठीक है इट लेक्ट टो डिक्रीज इन द वारिश नहीं हो रहा है तो वार्टर का जो लेवल है वाटर का लेवल है व नीचे चल जाता है और पॉंड्स का यानि तलाप का भी जो वाटर का लेवल है वो भी नीचे चल दाता है ठीक है, this led to the condition of drop बारिस नहीं हो तो पानी मिल रहा है जमीन के अंदर जमीन तक जाएगा जमीन तक जाएगा तभी तो ग्राउंड वाटर लेवल बना रहेगा वाटर लेवल समझ रहो ना, तो यहीं कंडिशन जो है क्या कहलाता है, drought कहलाता है, d r o u g st, ठीक है, classic n c a t solution water, water chapter पूरा complete हो चुका है, अगर नहीं देखे हो तो थे औरी जाके देखो, पूरा lecture चड़ा हुआ है, ठीक है, water पूरा ध्यान से देखो, सब कुछ समझ में आएगा, guarantee समझ में तक ये भी हो गया ठीक है इसको भी देखो और इसको समझो ठीक है सो बहुत बहुत धन्यवाद इस लेक्चर को इध्यान से सुनने के लिए चलिए